Vice chancellor अध्यक्ष की अध्यक्षता में एकेडमिक काउंसलिंग की मीटिंग आयोजित की गई, जहां विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर आर्य गुप्ता ने JAN TV से खास बातचीत में कहा कि सरकार के निर्णय के तहत परीक्षा को लेकर योजना बनाई गई है। इस मीटिंग में 8वें सेमेस्टर के विद्यार्थियों की परीक्षा करवाने का निर्णय लिया गया है। वहीं डीन एकेडमिक्स डॉक्टर धीरज पलवलिया ने कहा कि Online परीक्षाएं proctored mode पर होगी, जिससे परीक्षक दूर से ही सभी बच्चों पर नजर रख सकेगा। साथ ही बच्चों के द्वारा कोई गड़बड़ी करने पर सॉफ्टवेयर भी स्वतः ही वार्निंग देगा। इस परीक्षा के तहत सबसे पहले बच्चा अपना परीक्षा पत्र लेकर आएगा, जिसके चेहरे का सॉफ्टवेयर के माध्यम से मिलान होगा। उसके बाद वो अपना कोई भी आईडी कार्ड दिखाएगा, उसके बाद ही वो पेपर शुरू करेगा। इस अवसर पर राजस्थान तकनीकी विश्वविद्यालय परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर धीरेन्द्र माथुर ने भी JAN TV से खास बातचीत की।
हम 8 सेमेस्टर के एग्ज़ाम जो है Online करवाएंगे और उस Online एग्ज़ाम में हमने जो है बेसिकली हमारे एकेडमिक काउंसिल में ये फैसला हमने ले लिया है और हम किसी एजेंसी को हायर करेंगे, उसका प्रोसेस चालू कर दिया है, बहुत जल्दी हम इसको फाइनल कर देंगे और ये proctored mode में जो है इसको करवाएंगे, जिससे में कि स्टूडेंट को हम एग्जामिन भी करेंगे, चेक भी करेंगे कि वो नकल नहीं करे और उसका मिसयूज़ ना करे।
सरकार के निर्णय के सम्मुख अपने ये निर्णय लिया है हम लोगों ने कि भाई 8वें सेमेस्टर के बच्चों का जो है परीक्षा कराएंगे। ये परीक्षा Online ही आयोजित होगी। इस Online परीक्षा में जो है बच्चे जो है घर बैठकर ही अपना पेपर देंगे। ये proctored mode पे होंगी। proctored mode में क्या है कि परीक्षक उसको दूर से भी देख भी रहा होगा, साथ में सॉफ्टवेयर भी उसको जो है वार्निंग देगा। सबसे पहले बच्चा, तो मेरी सभी बच्चों से ये भी गुजारिश रहेगी कि पूर्ण ईमानदारी से एग्ज़ाम जो है <clears throat> quality के लिए होना चाहिए।
देखिए, ऐसा है कि जो सरकार से निर्देश प्राप्त हुए हैं उसके अंतर्गत हमें फाइनल सेमेस्टर के एग्जामिनेशन वो अगस्त माह में पूर्ण कराने हैं। तो उसके लिए चूँकि अभी महाविद्यालयों को खोलने के निर्देश प्राप्त नहीं हुए हैं और तो हम ये एग्जामिनेशन Online मोड में करवाने का निर्णय ले लिया है। और उसके लिए हमने ये प्रोफेशनल एजेंसी हायर करने के लिए जो भी टेंडर प्रक्रिया है वो हमने शुरू कर दी है और मेरे ख्याल से करीब करीब 15।
JAN TV की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन दबाएं।